Hello guys, welcome to Study Funda. My name is Kuldeep, your new educator. आज से हम बर्निंग टॉपिक्स के बारे में बात किया करेंगे जो आपके capf के एग्ज़ाम के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगे। सो, इसमें इस सो, इस सीरीज़ से या इस बर्निंग टॉपिक्स की वीडियो से जो capf का पेपर वन और प्लस पेपर टू होता है उसमें काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। So paper two then current affair और बाकी जो यूपीएससी के जो अदर एग्जाम होते हैं लाइक सीडीएस हो गए एनडीए, उनमें जो current affairs के जो क्वेश्चन आते हैं उनके लिए भी इस वीडियो से काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। सो, आइए देखते हैं इस टॉपिक के बारे में। सो, आज का ये टॉपिक है यह आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन। सो, अभी जो हमारे देश के प्रधानमंत्री हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने, उन्होंने आयुष्मान भारत डिजिटल जो मिशन है उनको उसको लॉन्च किया है। सो, इस टॉपिक में देखेंगे। सो, सो जैसे कि ये न्यूज़ में दे रखा है तो ये न्यूज़ आउट का कटआउट का है। सो, अभी जो रिसेंटली में आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन है उसको लॉन्च किया गया हमारे प्राइम मिनिस्टर के द्वारा, वो भी वीडियो कॉन्फ्रेंस में। सो पीएम मोदी जैसे ये कटआउट दे रखा है न्यूज़पेपर का, सो इसमें देखा क्या है PM Modi launch Ayushman Bharat digital mission, जिसमें हेल्थ आईडी प्रोवाइड की जाएगी एवरी सिटीजन को। सो जि, सो जितने भी इंडिया के सिटीजन हैं उनको हेल्थ आईडी प्रोवाइड की जाएगी। सो, सो इसमें सो जैसे कि इसमें लिखा हुआ पीएम मोदी का जो ट्विटर अकाउंट हैंडल है, तो उन्होंने ये ट्वीट किया है इसके बारे में, जो जो आयुष्मान भारत का जो डिजिटल मिशन है उसमें ये बोला है। सो उन्होंने बोला है कि जो सत्ताईस सितंबर को जो ये, ये जो डे है इंडिया के हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट, because ये जो मिशन है वो लॉन्च किया जाएगा, नेशनल जो आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन है वो लॉन्च किया जाएगा। सो इस चीज़ को आप याद रखना, ये डिजिटल मिशन है। सो दिस सो और उसके अलावा उन्होंने लिखा है so this mission leverage technology into improve access to health care. So इस टेक्नोलॉजी की वजह से जो हेल्थ केयर में जो जो लीवरेज है उसके इससे और ज़्यादा इम्प्रूव होगा health care health care sector में। इसके अलावा और अदर ओपन डोर्स होंगे, न्यू इनोवेशन सेक्टर आएगा इस हेल्थ केयर सेक्टर में। सो इस चीज़ को आप याद रखना। Then इसके अलावा सो अगर इसमें पढ़ा जाए आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन में, तो एक ये nation wide roll out project है जिसको जिसको किसने किया है, नेशनल हेल्थ अथॉरिटी जिसको एनएचए बोलते हैं, उसने इसको इम्प्लीमेंट किया है। जो और ये वही एजेंसी है जो आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना जिसको प्रधानमंत्री या आयुष्मान भारत बोलते हैं उसको भी, भी ये अथॉरिटी लॉन्च उसको इम्प्लीमेंट करती है। सो इस चीज़ को आप याद रखना। और ये जो ये जो नेशनल जो आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन है, ये जो थर्ड एनिवर्सरी है, जो किसकी थर्ड एनिवर्सरी है, प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, उसके उसके उपलक्ष्य में इस मिशन को लॉन्च किया गया है। सो इस चीज़ को आप याद रखना। सो आयुष्मान भारत जिसको बोलते हैं वो एक फ्लैगशिप स्कीम है जो कि इंडिया में लॉन्च की गई। वो कब की गई?
लॉन्च की गई थी और वो भी किसकी रिकमेंडेशन पे, और नेशनल हेल्थ पॉलिसी 2017 के। तो इस चीज़ को याद रखना। और इसका जो मेन ऑब्जेक्टिव है वो था यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज, मतलब इंडिया के सिटीजन को यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज दिया जाए, मतलब अमीर गरीब चाहे कोई भी हो उनको एक हेल्थ कवरेज दिया जाए, इसलिए इसको बोलते हैं यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज। सो इस चीज़ को आप याद रखना। देन इसके अलावा ये क्या एम करता है, एम मतलब इसका मेन जो इसमें जो डिजिटल मिशन है उसका एम है वो डिजिटल हेल्थ आईडी प्रोवाइड करना इंडियन सिटीजन को, ताकि इससे जो हॉस्पिटल हैं या जो इंश्योरेंस फर्म है या जो सिटीजन है उनको जो हेल्थ रिकॉर्ड करने में जो एक्सेस, उनको एक्सेस करने का और ज़्यादा लीवरेज और ज़्यादा आसानी रहे। लाइक जैसे कि अभी कई कोई भी पेशेंट हॉस्पिटल में जाता है तो उसको काफ़ी ज़्यादा पेपर वर्क करना पड़ता है। सो इस पेपर वर्क से बचने के लिए ये डिजिटल आईडी या जो डिजिटल हेल्थ आईडी है उसको ये इसमें प्रोवाइड की जाएगी सिटीजन, इंडियन सिटीजन को। और सेम ऐसी आईडी तो हॉस्पिटल्स या जो डॉक्टर हैं या जो नर्स हैं उनको भी ये आईडी प्रोवाइड की जाएगी। सो इससे जो, जो हेल्थ सेक्टर में है जो टेक्नोलॉजी का जो डीपन है, डीप है वो और ज़्यादा इंक्रीज होगा। सो इस चीज़ को याद रखना। देन ये जो पायलट प्रोजेक्ट है जिस मिशन का, वो अनाउंस कब किया था? पंद्रह अगस्त को, पंद्रह अगस्त दो हज़ार बीस को, वो भी रेड फोर्ट में जब पीएम मोदी जो अपनी स्पीच दे रहे थे वहाँ पर। तो इस चीज़ को भी याद रखना। अगर बाई चांस क्वेश्चन में पूछा जाता है या क्वेश्चन आता है कि Ayushman Bharat digital health mission है उसको अनाउंस कब किया गया था, तो वो पंद्रह अगस्त दो हज़ार बीस को किया गया था। सो इस चीज़ को याद रखना। देन इसमें हेल्थ आईडी के बारे में देखा जाए तो ये हेल्थ आईडी ये इशू किया है कि इनको एवरी सिटीजन, मतलब इंडिया के जो सिटीजन उनको हेल्प उनको प्रोवाइड की जाएगी। तो इस चीज़ को याद रखना। देन इसके अलावा ये जो हेल्थ इसमें, इसमें काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन लाइक इसमें टेस्ट की इन्फॉर्मेशन होंगी, डिसीज़ की इन्फॉर्मेशन होगी, या डॉक्टर की जो विजिट है उसकी भी इस हेल्थ आईडी में इन्फॉर्मेशन होगी, या उसने किस मेडिसिन को उसने लिया है या डॉक्टर ने प्रेस्क्राइब किया, ये सब चीज़ें या डायग्नोसिस, ये सब चीज़ें इस हेल्थ आईडी में इंक्लूडेड होंगी। इसके अलावा जो हेल्थ आईडी है वो एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट होगी और वॉलेंट्री होगी। वॉलेंट्री इन द सेंस मतलब इसकी कोई ज़रूरत नहीं। अगर आप हॉस्पिटल जा रहे हो तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपको हेल्थ आईडी बनानी पड़ेगी। सो ये एक वॉलेंट्री है। सो इसके लिए ताकि जो एक हेल्थी डेटा और जो बेटर प्लानिंग इससे की जा सके, तो इस चीज़ का याद रखना। ये इसका ये इस मिशन का ये जो हेल्थ आईडी इसका ये मेन मोटो है। सो, सो इसके लास्ट तो the digital health ID the patient himself and the doctor can check check old record. So इसकी वजह से जो भी ओल्ड रिकॉर्ड है उनको चेक किया जा सके। सो ये इसका एक मेन बेनिफिट है। Not only this, there will also registration of colleagues like doctor. So इस हेल्थ आईडी में जो डॉक्टर्स हैं, नर्स हैं या जो फार्म जो फार्मामेडिक्स हैं उनका भी रजिस्ट्रेशन इस हेल्थ आईडी हेल्थ आईडी में होगा। इसके अलावा जो हॉस्पिटल, क्लिनिक और जो लैब्स है या मेडिसिन शॉप है उनका भी इसमें रजिस्ट्रेशन होगा। तो इस चीज़ को भी याद रखना। देन इसके अलावा और इसमें देखा जाए व्हेन जब इसके बेनिफिट्स और देखा जाए इसमें बेनिफिट देखा है तो इसके बेनिफिट लाइक ऐसे होते हैं जैसे अभी जो अभी जो मतलब अभी जो प्रेजेंट टाइम में क्या क्या चल रहा है प्रेजेंट टाइम में ये चल रहा है कि अभी जो पेशेंट होता है वो जब हॉस्पिटल जाता है या या कोई न्यू सिटी में हॉस्पिटल में जाता है तो उसको काफ़ी सारे पेपर वर्क करने पड़ते हैं या अपने साथ पेपर कैरी करके चलना पड़ता है। सो, अगर ये जब ये डिजिटल हेल्थ आईडी आ जाएगी डिजिटल हेल्थ रिकॉर्ड आ जाएँगे तो उसको ये सारे जितने भी पेपर हैं वो सब कैरी नहीं करना पड़ेगा ताकि इसके अलावा और इसके जगह पर वो जो डिजिटल आईडी है वो इसको दिखा सकता है हॉस्पिटल। सो ताकि उसमें तो इसका हेल्प ये होगी, उसमें जो उसके जो ओल्ड रिकॉर्ड होंगे या जो पेपर हुए होंगे या जो ओल्ड जो पुराने हॉस्पिटल की जो इन्फॉर्मेशन होगी, उसकी जो डिसीज़ होगी, जो मेडिसिन वो ले रहा है, उसमें उस आईडी में ये सब चीज़ें उसमें इंक्लूडेड होंगी। सो ये इसका बेनिफिट होगा। सो अभी भी कोई इमरजेंसी होती है तो वो सब चीज़ें वो कैरी नहीं कर सकता। सो यही इसका मेन बेनिफिट है। तो इस चीज़ को याद रखना। देन इसमें अगर ये मेन नेक्स्ट ये है कि Ayushman Bharat digital sand box. तो इसमें एक और टॉपिक है, मतलब एक मेन पॉइंट है सैंड बॉक्स। तो इस सैंड बॉक्स का मेन ये पार्ट है, मेन इसका जो वर्क है वो इसी है, वो एक, एक ना ये एक किसके तरह का है, एक फ्रेम वर्क है जो टेक्नोलॉजी और प्रोडक्ट टेस्टिंग है उसमें ही इसको यूज करा और किसके लिए होगा, वो जो लाइक जो ऑर्गेनाइजेशन होती हैं या जो प्राइवेट प्लेयर हैं उनके लिए होगा। जो नेशनल डिजिटल हेल्थ इकोसिस्टम है वो उसको और ज़्यादा लीवरेज इसका ये पार्ट होगा। तो इस चीज़ को आप याद रखना। देन इसकी अगर इसमें देखा जाए तो इसकी जो इम्प्लीमेंटिंग इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी कौन सी है, तो इसकी इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी है नेशनल हेल्थ अथॉरिटी, जो किसके अंडर आती है, ministry of health and family welfare के अंडर। और इनके जो मिनिस्टर कौन है वो है मनसुख लाल, मनसुख एल मंडाविया। तो इस चीज़ को भी याद रखना, ये भी current affairs में काफ़ी ज़्यादा पूछा जा सकता है, तो इस चीज़ को भी आप याद रखना। देन इसमें काफ़ी बार इस वीडियो में काफ़ी बार इसमें नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन के बारे में जिक्र किया जाता है, तो इसके बारे में पढ़ते हैं। सो ये प्रधानमंत्री जो इंडिया है मोदी की, तो उन्होंने इस उसको लॉन्च किया था नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन को, कब किया था, सेवेंटी फोर इंडिपेंडेंस डे पर, वही पंद्रह अगस्त वो दो हज़ार बीस में। तो इस चीज़ को याद रखना, जो नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन है वो दो अगस्त दो हज़ार बीस को लॉन्च किया गया था। सो ये डेट भी पूछी जा सकती है, काफ़ी सारे एग्जाम में ये डेट पूछी जाती है। सो, ये एक एकदम ये कंप्लीट डिजिटल हेल्थ इकोसिस्टम है, तो इस चीज़ को याद रखना। और the digital platform will launch वे फोर की, इसके जो चार पार्ट हैं इसके चार की हैं। पहला हेल्थ आईडी जो हो, हो गया, देन पर्सनल हेल्थ रिकॉर्ड इसमें आ जाएंगे, देन डिजी डॉक्टर मतलब आप ऑनलाइन ही, ही डॉक्टर से बात कर सकते हैं, प्रिस्क्रिप्शन ले सकते हैं और बता सकते हैं आपकी बीमारी क्या है, वो सेम ऐसा। देन इसके अलावा हेल्थ फैसिलिटी रजिस्ट्री इसमें होगी, तो इस चीज़ को याद रखें। इसके बाद इसमें और भी इसमें और चीज़ें इंक्लूड किए हैं, लाइक ई फार्मेसी हो गया या टेलीमेडिसिन हो गई, टेलीमेडिसिन सर्विस है, बाद में इस लेटेस्ट स्टेज में इसको भी, इन सब सर्विस को भी इंक्लूड, इंक्लूड किया जाएगा। देन इसके अलावा जो इसमें दिखाया नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन में, जैसे कि जैसे मैं पहले पिछली साइड में बताया था, सो ए सी एस इसमें हेल्थ आईडी इसमें प्रोवाइड की जाएगी, पर्सनल हेल्थ केयर हो गया, डिजी डॉक्टर हो गया, ई फार्मेसी हो गया, टेलीमेडिसिन हो गया और ये हेल्थ फैसिलिटी रजिस्ट्री। सो ये सब किसके पार्ट होंगे, नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन के। सो इस चीज़ को याद रखना। देन एक और इसमें यह है कि नेशनल हेल्थ अथॉरिटी जो इस जो इन सब चीज़ों को इम्प्लीमेंट कर रही है। सो नेशनल हेल्थ अथॉरिटी जो है वो एक अपेक्स बॉडी है जो सब इन चीज़ों को मतलब इन सब चीज़ों को इम्प्लीमेंट कर रही है। So national digital health mission को भी इम्प्लीमेंट करें। इसके अलावा आयुष्मान भारत है जिसको प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना भी बोलते हैं, वो भी इस वो भी यही नेशनल हेल्थ अथॉरिटी इम्प्लीमेंट कर रही है। तो इस चीज़ को आप याद रखना, national digital health mission then Ayushman Bharat, इन दोनों को ये अथॉरिटी इम्प्लीमेंट कर रही है, यही इसकी रेस्पॉन्सिबिलिटी है। तो इस चीज़ को भी याद रखना ताकि इससे इंडिया में नेशनल डिजिटल हेल्थ इकोसिस्टम बना रहे। तो इस चीज़ को याद रखना, ये चीज़ें पेपर टू में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होंगी। अगर कोई भी पेपर टू में टॉपिक आता है हेल्थ से रिलेटेड आ गया तो इसमें इन चीज़ों को आप लिख सकते हैं, इससे पॉइंट्स मार्क्स बढ़ने के असर होते हैं। देन इसके अलावा आयुष्मान भारत की जो स्कीम है वो इसके बारे में थोड़ा देखते हैं। तो ये जो स्कीम है ये तेईस सितंबर 2018 को लॉन्च हुई थी, तो इस चीज़ को भी याद रखना, तेईस सितंबर 2018 को लॉन्च हुई थी। सो इसमें इसमें दस करोड़ से ज़्यादा के अधिक जो फैमिली जो परिवार हैं उनको इसमें लिया जाएगा, अधिक से अधिक उनको चिन्हित किया जाएगा, जिसमें पचास करोड़ से अधिक व्यक्तियों को लाभ मिलेगा। दस करोड़ परिवार और पचास करोड़ लोग, मतलब एक फैमिली में पाँच लोगों को इसमें उन्होंने काउंट किया। इसके अलावा इसमें पाँच लाख रुपए का इंश्योरेंस दिया जाएगा हर फैमिली को, तो इस इस चीज़ को भी याद रखना। देन इसके अलावा <coughs> बाकी जो निजी मतलब निजी अस्पताल हो गए, लाइक प्राइवेट अस्पताल, प्राइवेट हॉस्पिटल जिनको बोलते हैं, उनमें भी ये सर्विस प्रोवाइड की जाएगी। तो ये इसका मेन ऑब्जेक्टिव है आयुष्मान भारत स्कीम का, तो इस चीज़ को याद रखना। देन जैसा कि अब ये टॉपिक है नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन का, तो ये हमें पेपर टू में कैसे हेल्प करेगा। सो जैसे कि अब कोई इसमें टॉपिक आता है हेल्थ के हेल्थ के लिए टॉपिक आता है या कोई ऐसे आ गया, तो उसमें इंडिया के हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को बताने के लिए इसका मेंशन किया जा सकता है कि नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन ऐसे है कि उसमें टेक्नोलॉजी, इसमें हेल्थ सेक्टर में टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जा रहा है, तो इसमें जैसे हेल्थ तो ऐसे इसमें ऐसे का यूज़ किया जाता है। देन इसमें टेक्निकल टेक्नोलॉजिकल यूजेस का भी हेल्थ सेक्टर में यूज़ किया जा सकता है, या और इंडिया हेल्थ सेक्टर में और मतलब टेक्नोलॉजी का इन्वेस्टमेंट और ज़्यादा कर रही है। देन एग्जांपल दिए जा सकते हैं, लाइक ऐसे में हो गया, रिपोर्ट राइटिंग हो गया, या आर्गूमेंट अगेंस्ट या फॉर में भी इस चीज़ों का यू, यूज़ किया जाता है। सो इस वजह से ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल हो जाएगी आप लोगों के लिए, तो इस चीज़ को आप याद रखना। सो आज की वीडियो में बस इतना ही। <clears throat> नेक्स्ट वीडियो में और किसी टॉपिक के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।